अस्मद्गुरुभ्यो नमः, श्रीमते रामानुजाय नमः। पासुर चौथा। प्रसंग वही dhanurmas व्रत का चला है। श्री गोदम्बा जी के दिव्य चरित्र का ही यही प्रसंग है। उन्होंने अपने पिताजी से कहा कि हमारा विवाह तो श्री Krishna bhagwan से होगा। उनके पिताजी ने कहा, यह कैसे बनेगा? भगवान द्वापर के समान प्रगट प्रत्यक्ष तो है नहीं। इस वर्तमान समय में अर्चा रूप से श्री भगवान विराजते हैं। बड़े से दोस्ती नहीं होती, बराबरी में ही दोस्ती होती है। मनुष्य का विवाह मनुष्य से ही होता है, मनुष्य की दोस्ती मनुष्य से ही होती है। श्री अर्चारूप भगवान मणिमय है। श्री गोदम्बा जी ने पिता से कहा, भगवान सदा सर्वत्र ही है। श्री अर्चा से ही श्री मंदिर बिहारी जी से ही स्वच्छंद बिहारी मिलेंगे। हृदय बिहारी, महल बिहारी, क्षीर सागर बिहारी, ऐसे अनेक स्वरूप है। देखा जाता है कि भगवान के मंदिर में पुरुष स्त्रियों के मुंह की तरफ देखते हैं, डकैत के समान। काम रूप चोर झपट्टा मारता है। सरकारी कचहरी में तो डरते हैं, पर भगवान के दरबार में आरती होते समय भी भगवान का दर्शन न करके इधर उधर देखते हैं। ऐसा बहुत देखा जाता है। यह दूषित मोह मनोवृत्ति का कारण है। भगवान की झांकी नहीं देखते, इधर उधर देखते हैं। भगवान के सामने ही जब जीवों का ऐसा हाल है तो क्या कहे। भगवान पछताते हैं। अभागा जीव सुअर के समान मल का अभ्यासी है, क्या कहा जावे। दस बीस मिनट समय मिलता है, उतनी ही देर तो दर्शन कर लेना, फिर चौबीस घंटा तो विषय भोग है ही। आजकल dhanurmas चल रहा है। भगवान की झांकी का कैसा सुंदर दर्शन मिलता है और वह आंखें में नहीं चढ़ता है। सारांश लेना चाहिए। विष्णु चित्त स्वामी तो प्रसन्न हुए कि हमारी पुत्री भगवान में लगी है, धन्य है। ध्यान रहे, हमारा कहना है भगवान के समीप झांकी दर्शन एक टक लगाकर किया करें। जनक जी विदेह कहे गए, वे गृहस्थ राजा भी थे। सुखदेव जी परमहंस विरक्त थे, पर श्री व्यास जी ने सुखदेव जी से कहा, विरक्तता तो गृहस्थ से सीखना चाहिए। गृहस्थी में प्रेमी मिलते हैं, परमहंस त्यागियों में प्रेम कम दिखता है। गृहस्थ दशरथ जी और नंद जी के यहाँ पर ही भगवान प्रकट होकर विराजे हैं। परीक्षा करने चले तो जनक जी ने देखा कैसा विरक्त है। उनसे कह दिया कि महल में ठहरे, फिर मिलेंगे। अपमान होने पर भी न हटे तब प्रेमी माना जाता है। गुरु की तरफ से अपमान जो शिष्य सहन करे ताहे वही शिष्य श्रेष्ठ हो जाता है। जो बेसन फेंटा जाता, आटा गूंथा जाता है, उसी की बढ़िया पूड़ी पकौड़ी बनती है। देखा देखी चेला गुरु से कोई लाभ नहीं।
गुरु घर में सेवा करना, परंतु इधर उधर न देखना, ऐसी सेवा शिष्य करता है। एकमात्र अपने ध्यान एकाग्र मन से सेवा करता है। जैसे पनिहारिन स्त्री अपने मस्तक पर तीन घड़े रखकर एकाग्रता से चलती है, भगवान के और गुरु के पास ऐसी एकाग्रता से मर्यादा से रहते हुए सेवा करे, उनकी आज्ञा अनुवृत्ति में रहे। श्री सुखदेव जी वहां से हटे नहीं, भागे नहीं। तब जनक जी जाकर उनसे प्रसन्नता कर मिले, बहुत स्वागत किया। सुखदेव जी सोचते हैं, ऐसा राजा भगवान का प्रेमी कैसे बनेगा। दोनों में सत्संग हुआ। एक दिन जब सत्संग होता रहा तो सुखदेव जी ने परीक्षार्थ योग शक्ति से महल में आग प्रकट कर दिया। महल जलने लगा। सब लोग चिल्लाते हैं, पर जनक जी सत्संग में बैठे ही रहे एकाग्रता से। लोगों ने कहा तो भी एकाग्रता में ही रहे और कहा कि आग में हमारा कुछ नहीं जलता, हमने तो पहले से ही राजमहल तो क्या सब संसार ही जला दिया है, अब कुछ है ही नहीं। उनकी ऐसी ज्ञान की स्थिति देख सुखदेव जी बड़े प्रसन्न हुए। ऐसे गृहस्थ जनक राजा थे। सुखदेव जी ने अभिमान छोड़कर जनक जी को अपना गुरु बनाया। आजकल के चेला ज्ञान सुनकर गुरु में प्रेम भाव कुछ नहीं करते, ऐसों के कर्म फूटे ही रहते और उन्हें कुछ भी फायदा नहीं होता है। ऐसे ही चेले देखे गए हैं। श्री गोदम्बा जी भगवान में प्रेम से लगी हैं, उन्हें संसार का असर नहीं हुआ। वही धन्य है जो भगवान को मिलना चाहे, जो भगवान का दर्शन करना चाहते हैं उन्हें भगवान अपना दर्शन देते हैं। श्री गोदम्बा जी भगवान से मिलने के हेतु dhanurmas व्रत चालू करती है। हाँ, एक बात है, जो लोग शरणागति वाले हैं उन्हें तो कोई व्रत नहीं करना चाहिए। बाकी जिसे ज्ञान दशा परिपक्व होने पर प्रेम दशा प्राप्त होने से भगवान से मिले बिना नहीं रहा जाता, तो ऐसे अधिकारी को भगवान से मिलने के लिए प्रेमपूर्ण व्याकुल दशा में गोपियों के समान dhanurmas ऐसा व्रत आदि करने में उसकी शरणागति नहीं टूटती है, अपितु उज्जवल होती है। श्री गोदम्बा जी प्रेम पूर्ण दशा में ही व्रत कर रही हैं। गोपियों की भावना अपने में करके ही वे व्रत कर रही हैं। देखिए, संसार में कौवा की सृष्टि ज्यादा है, कोयल कम है। कौवे सर्वत्र कांव कांव करते रहते हैं, परंतु कोयल कभी कभी ही बोलती सुनाई पड़ती है।
संसारी जीव मनुष्य पराये दोष ही देखा करते हैं, यह ऐसा वह वैसा ही करते रहते हैं। बुराई देखना और निंदा करना बस यही उनका काम होता है। ऐसे निंदक लोगों का संसार नहीं छूटता। यथार्थ ज्ञान का तो पकड़ते नहीं, जमात जोड़ते हैं, जमात जोड़कर चलते हैं। एकादश स्कंद में भगवान ने बहुत कहा है। भगवान का तो नियम है कि वे किसी का दोष न देखकर सदा सबकी रक्षा करते हैं। दूसरे के दोष देखने की जरूरत ही क्या है? किसी मनुष्य को क्या अधिकार है? उद्धव जी के प्रश्न पर भगवान जी ने बताया है, सब में अंतर्यामी भगवान विराजते हैं। उनकी सत्ता पर निगाह करना, देखना तो फिर किसी के दोष पर दृष्टि न होगी। श्री गोदम्बा जी श्री लक्ष्मी जी का अवतार है। उनकी ऐसी भावना हुई कि सभी का कल्याण हो। वे ऊपरी भावना से सबसे कहती कि पानी बरसे इसलिए हम लोग व्रत करती हैं। गूढ़ बातचीत कहती हैं, समुद्र तक बरसने वाले हैं। आज यह चौथा पासुर है, सबका मालिक है। समुद्र तक भी बरसना भगवान का स्वभाव गंभीरता से पूर्ण है। मेघ की ओट ले श्री गोदम्बा जी ऐसी गूढ़ बातें सखियों से कहती है। भगवान का स्वभाव कैसा है? जन्माने का काम ब्रह्मा को दिया, मारने का काम शिव को दिया और पाल, पालन करने का ऊंचा काम है वह अपने हाथ में रखा। सभी को पालन सभी टाइम करते हैं। ऐसे भगवान के समान गुण वाले मेघ तुम हो। जीवन दान भगवान देते हैं। हे मेघ, तुम भी जीवन दान देकर पालन करते हो। भगवान के स्वभाव को जो कोई भगवान से मिला हो वही जाने। बहुत सीधे हैं, आश्रित के समीप डरते हैं। कैसे सीधे भगवान है? सब तो बड़ों से दोस्ती करते हैं, पर भगवान तो गरीब नीचों से दोस्ती करते हैं। ढीमरों से दोस्ती की, कौल निषाद और पक्षी से भी दोस्ती श्री भगवान ने की। पांडवों के राजसूय यज्ञ में भगवान ने सबके पैर धोने का काम किया। दुनिया में कोई किसी को लात मारे तो वह नहीं सहेगा, परंतु भगवान को ब्राह्मण ने लात मारा। भगवान ने यह सह लिया और उसको भूषण माना। ऐसा नम्र स्वभाव भगवान का है। मेघ तुम में भगवान का स्वभाव मिलता है। अब और आगे कल कहा जाएगा।